नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बैंगन प्याज की बहुत ही बढ़िया सी मसालेदार सूखी सब्जी। बैंगन एक ऐसी सब्जी है जो बच्चों से लेकर बड़ों तक को काफ़ी कम खाना वो पसंद करते हैं, पर अगर आपने ये बैंगन प्याज की ये वाली सब्जी बना ली ना तो वो मांग मांग कर खाएंगे। इसे आप चाहे रोटी के साथ लें, पराठों के साथ, खिचड़ी के साथ, हेल्दी तो है ही और टेस्टी भी लगती है। तो चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करते और ये बहुत ही टेस्टी सी और साथ ही साथ हेल्दी सी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए कढ़ाई में ना मैंने तेल डाल दिया है थोड़ा सा, समझ लीजिए एक चम्मच जितना। जैसे गर्म हो जाए ना तो दो इस तरह से कटे हुए प्याज और दो कटी हुई लंबी हरी मिर्ची। प्याज को भी लंबा काटना है और हरी मिर्ची को भी, और प्याज को भूनना है हल्का लाल होने तक। एकदम लाल नहीं की-, कीजिएगा, नहीं तो क्या होगा ना, प्याज ऐसे लगेगा कि जला हुआ है। ऐसा नहीं कीजिएगा, प्याज जब तक भून रहा है आप देख सकते हैं बैंगन है, मैंने इस तरह से बैंगनों को काट लिया है और इसे पानी में ही रखा है, क्योंकि पानी में नहीं रखेंगे ना तो ये काले पड़ जाएंगे, इसलिए काट कर पानी में ही रखें। और देखिए प्याज बस हल्का सा लाल हो गया तो इसके अंदर हम ये बैंगन के टुकड़े डाल देंगे। और बैंगन आप कोई भी ले सकते हैं और इसे कैसे भी काट सकते हैं, मैंने इस तरह से कट किया है। बस प्याज को बैंगन के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद इसे ढककर धीमी आंच पर यानी कि लो फ्लेम पर तकरीबन तीन से चार मिनट तक पकाएंगे ताकि बैंगन अच्छे से पक जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए हैं, ढक्कन को हटा लीजिए और देखिए बैंगन अच्छे से गल गए। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, इसी के साथ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और बस इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। एक से दो मिनट तक ऐसे ही मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए पका लीजिए और ये तैयार है बैंगन प्याज की सूखी सब्जी। ये बहुत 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 ही टेस्टी लगती है। राइस, पराठे, खिचड़ी, रोटी के साथ ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.